हेलो प्रेंड्स आज आपको स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल टेक वर्ल में आज मैं आपको बताते हूं विगमिदास वंडर अप्लिकेशन के बारे में ही उसमें अब हमें नेक्ट शॉप लेनी होगी नेक्ट होगी आईवेर शॉप जो भी ऑप्टिकल्स मिल जाएंग ना वह वर ली शॉप अब हमें जाना है विगमिदास वंडर अप्लिकेशन पर जाने पर आपको इंटर पर जाएगा जहां पर आपको स्टोर लिस्टिंग च्वाइस करनी होगी एक्रेटियर अकॉंट के बार क्रेटियर अकॉंट को सेलेक्ट करनी है यहां पर नेम को इंटर कर दीजिए यहां पर OTP आपके फोन नंबर पर मिल जाएगे यहां पर पासवर्ड क्रेट करनी होगी पासवर्ड जो भी क्रेट करना चाहिए कर सकते हो जो स्ट्रॉंग होना जाए लेंट इस तर बैंक तो लिस्टिंग पर जाना है तो लिस्टिंग पर जाने के बा जान जाने आमपर शॉप कैटेशरी जो भी अपने शॉप लिया होगा जाने जाने आमपर सलेक्स कारेंट लोकेशान और एनीवर मस जो Google login perfect dealt मिल जाएगी जाने आमपर स्टेट सेलेक्ट करनी है जाने आमपर सिटी City select करनी होगी City select करनी है जो भी आपकी City होगी यहाँ पर लिखिंग देना है Type करना है Then यहाँ पर Area enter करनी होगी Then यहाँ पर Address enter करनी होगी Then यहाँ पर पान या अधार को select करनी होगी जो भी आपके पास होगा न फ्रेंट इसे enter करती है यहां पर trade license आपके पर जो भी store का license होगा ना उसे यहां पर upload कर दीजिए then यहां पर SSC AI license आपके पास होतों कर सकते हो आपके पास ना होता आप electricity bill को भी यहां पर upload कर सकते हो then यह हो गया यहां पर आपको photo add करने होगी optical shop वली photo को then register register कर देना है यह हो गया friends action completed explore orders page orders page मिल जाएगा आपको jam per all orders, spending orders, confirm orders और delivered orders और total products मिल जाएगे और membership में राइट में आपको circle में subscription days लिखाए देंगे और bell icon वाले button पर click करने पर आपको notifications मिल जाएगे और left side पर आपको shareable option मिल जाएगा जिस्टे आप easily share भी कर सकते हो और यहां पर three horizontal lines दिखा जाए रहे हैं आप friends आपको top में यहां पर click कर देने हैं आप पर click करने पर आपको green label green label वालो जुग्जी active set दिखा रहे हैं आप friends यहां पर इस पर click कर देने पर आप store पर अब label हो जाओ गया अगर आप inactive करते हो तो store inactive हो जाएगी जिसे बाप छुट्टी पर हो या फिर तो busy हो तो inactive भी कर सकते हो अब हमें करने है active जैना हमें profile setting पर जानी है profile setting पर जाने के बाद आप delivery या टिक अप का option डिजे सकते हैं मैं दूंगी delivery then how many km serving को option चुनना है जितने km आप सर्फ करते हो यानि पर online में जितने digitally आपकी शोग जितनी दूरी पर देना चाहते हो km से आप पर एंटर कर सकते हो देने हम पर delivery charger delivery चाहते जितनी लगती है आपकी यहां पर एंटर करते हैं यहां पर free delivery आप हो देनी है अगर आप free delivery भी देते हो अगर उन customers को जो ज्यादा खेंटी वाले products को खरीदते हैं उनके लिए आप free delivery भी दे सकते हैं यह हो गई update जाना है add product पर add product पर जाने के बाद आपको यहां पर जो भी अपकी product होगी आपकी दुकान पर उसे यहां पर add कर देनी है मैं add करती हूं sunglasses यहां पर then next step पर आपको sub category select करनी होगी then यहां पर original price एंटर करनी होगी जो भी इसकी original price होगी then यहां पर discount में देनी होगी अगर देना साथ हो तो दे सकते हो और ना तो original price ही यहां पर एंटर कर दीजें then जितनी unit होगी इसकी यहां पर एंटर कर देनी है then यहां पर stock then description यह हो गया description then यहां पर photo upload कर देनी है then add product कर देनी है friends अब product added हो चुकी है okay then अब हमें जाना है खिर से add product पर अब जितने चाहिए उतने products को यहां पर easily add कर सकते हो friends project name यहां पर एंटर करती हूँ यह हो गया then हमें एक्टर पर सब क्या के जरी add करनी होगी then original price को एंटर करनी होगी जोब इसकी original price होगी then यहां पर discount भी दे सकते हो then यहां पर unit एक करनी होगी then stock then यहां पर description then यहां पर photo add कर देनी है यह हो गई add product product tag is okay then आप easily इस product को edit और delete भी कर सकते हो इस edit यहां पर आप edit और delete भी कर सकते हैं friends आप edit इस पर भी कर सकते हैं जब आपका stock कम हो जाए कि या फिर तो बढ़ जाए तो यहां पर और यहां और फिर तो rate ज्यादा हो गया है यहां पर भी update कर सकते हो और जितने चाहिए प्राड़क की photos को भी upload कर सकते हो अब हमें जाना है सब्सक्रिप्शन पर सब्सक्रिप्शन पर जाने के बाद आप यहां पर बहुत सारे packages मिल जाएंगे अब जितने चाहिए select कर सकते हो पर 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 के लिए आपको आफर है then OTP then verify action completed treatment successfully हो चुका है 30 days के लिए subscribe हो चुके हुआ then अब हमें जाना है customer application पर orders पर order देनी है order देने के बाद में आपको यहां पर check करके बताती हूं है यह हो गई अब हमें जाना है store listing पर और हमें orders page open कर देनी है then अब हमें customer application पर जानी है यहां है हमने जाएड किया था अब हमें add कर देनी है card पर added हो चुकी है card पर जाना है then check out then select address then continue then successfully ordered अब हमें customer application पर जाना है और अपने orders को check करनी है यहां पर अब हमें order आ जाएगा अब हमें इसे accept कर देनी है accept कर देनी के बाद हमें जाना है confirmed orders पर confirm और उस पर जाने के बाद action completed करना है completed हो चुका है then your order has been accepted by the vendor करके एक message आजाएगा next आपको delivered होने के बाद एक message जाएगा notification पैनल पर यह हो गया friends easily eyewear optical shop को भी easily register कर सकते हो thank you friends thank you for watching this video और like share और subscribe करना मत भूलिएगा और जो भी stop upgrade करना चाते हो easily videos को देखकर आप register भी कर सकते हो नहीं तो अब हमें directly customer care वाले number पर भी call करके हमें ही register करने के लिए बोल भी सकते हो thank you